तो आज के Current Affairs के सेशन के अंतर्गत आप सभी को मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs में पढ़ाने जा रहा हूं, जिसमें से पहला Current Affairs है, ये आप देख पा रहे होंगे, इसरो के द्वारा स्पेस टेक पार्क बनाया गया है। ये भारत का पहला वर्चुअल म्यूजियम की तरह है। इसकी एक वेबसाइट है, उस वेबसाइट के माध्यम से इसरो के द्वारा जो है विभिन्न उपग्रह कार्यक्रम जो अभी तक इसरो ने किए हैं, बहुत सारे जो प्रक्षेपण वाहन हैं, जो लॉन्च व्हीकल्स हैं, उनसे संबंधित चित्र, वीडियो, दस्तावेज, ये सारी चीजें स्पेस टेक पार्क ये एक वर्चुअल म्यूजियम की तरह है। यहाँ पर जो है इन्होंने क्या किए हैं, आप लोग एक बार इस साइट को विजिट कर सकते हैं, space park dot ISRO dot G O V dot in. तो ध्यान रखिएगा, इसरो द्वारा स्पेस टेक पार्क का शुभारंभ किया गया, इसका नाम रखा गया स्पार्क। स्पेस टेक पार्क का, स्पेस टेक पार्क का नाम रखा गया स्पार्क, और ये वर्चुअल म्यूजियम है, है ना। 10 अगस्त 2022 को स्पार्क आपका आया था। 10 अगस्त 2022 को इसरो के द्वारा क्या किया गया था, स्पार्क को लॉन्च किया गया था। ये वर्चुअल म्यूजियम है, वर्चुअल लाइक मतलब एक इंटरनेट की दुनिया का म्यूजियम है, ठीक है। ऐसा कोई एग्जिस्टेंस नहीं है इसका कि कहीं पर यह है आपका, ये इंटरनेट में है। इसकी एक वेबसाइट है space park dot ISRO dot G O V dot in, ठीक है। तो इस साइट में जाएंगे तो आपको जितने भी उपग्रह बड़े-बड़े जो छोड़े हैं और उपग्रहों के साथ-साथ जो इसरो के द्वारा जो प्रक्षेपण लॉन्च व्हीकल्स हैं, जितने भी लॉन्च व्हीकल्स हैं, इन सभी लॉन्च व्हीकल्स की यहाँ पे आपको इमेज, फोटो, चित्र सब कुछ मिल जाएगी। तो ये आप ध्यान रखिएगा, एक स्पार्क नाम का इसरो का स्पेस टेक पार्क का शुभारंभ किया गया। किसने किया है? इसरो के अध्यक्ष एस सोमनाथ जी के द्वारा किया गया है। इसरो के अध्यक्ष एस सोमनाथ जी के द्वारा इसका शुभारंभ किया गया है, ये भी ध्यान रखिएगा। तो ये आप स्पेस टेक पार्क बनाया गया है और इसरो जो है इसके माध्यम से अपने जितने भी कार्यक्रम करेगा उनकी जानकारी उपलब्ध कराता रहेगा ताकि सभी लोगों तक चीजें उपलब्ध हो पाए, ठीक है। तो पहला आपका ये ध्यान रखिएगा, क्लियर है, स्पष्ट है, स्पेस टेक पार्क स्पार्क आपका बन रहा है। अब आगे चलते हैं नेक्स्ट, अगला है ये आप देखिए तारागिरी। तारागिरी क्या है आपका? ये युद्धपोत है तारागिरी, इसका जलावरण हो चुका है। तारागिरी एक युद्धपोत है और ये 11 सितंबर 2022 को, 11 सितंबर 2022 को इसका जलावरण हुआ है। क्या हुआ है? जलावरण। 11 सितंबर 2022 को इसका जलावरण हुआ है तारागिरी का, ठीक है। कहां पे हुआ है? मुंबई, महाराष्ट्र में।
मुंबई महाराष्ट्र में इसका जलावरण हुआ है तारागिरी का। ध्यान रखिएगा, 11 सितंबर 2022 में, 11 सितंबर 2022 में तारागिरी का जलावरण हुआ है और मुंबई में मझगांव डकवा डक शिप बिल्डर्स लिमिटेड के द्वारा इसका किया गया है। किसके द्वारा? Mazagon dock ship builders limited के द्वारा किया गया है। Mazagon dock ship builders limited ये एक निर्माता कंपनी है, इसके द्वारा जो है इसका जलावरण किया गया तारागिरी का। दरअसल देखिए, जो नौसेना है, नौसेना के लिए वर्ष 2019 में युद्ध पोतों के निर्माण के लिए प्रोजेक्ट 70 ए प्रारंभ किया गया था। 2019 में एक प्रोजेक्ट आया था, 2019 का एक प्रोजेक्ट है आपका, हाँ एक मिनट रुकिएगा, हाँ 2019 का एक प्रोजेक्ट है जिस प्रोजेक्ट का नाम है project 70 A, project 17 A, project 17 A. इसके अंतर्गत पांच युद्धपोत बनाए जाने हैं, ठीक है, पांच युद्धपोत बनाए जाने हैं, जिनमें से ये आपका जो है पांचवा युद्धपोत है जिसका नाम है आपका तारागिरी। क्या नाम है इसका? तारागिरी। क्या नाम है इसका? तारागिरी। इसका जलावरण हुआ है तारागिरी का, ये आप देख सकते हैं। तो ये प्रोजेक्ट ए के तहत हुआ है आपका, ठीक है, प्रोजेक्ट ए के तहत हुआ है। टोटल एक सौ उनचास मीटर की लंबाई है तारागिरी की। तो तारागिरी आपका एक युद्धपोत है, नौसेना का युद्धपोत है और ये जो है आपका प्रोजेक्ट 17 ए के तहत पांचवा युद्धपोत आपका बनाया गया है। ध्यान रखिएगा इस बात को। क्लियर है, स्पष्ट है? चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, तारागिरी के बारे में मैंने आपको बता दिया। हाँ, अगला चलते हैं। एक ये आपका अंतरराष्ट्रीय परिवार नियोजन सम्मेलन हुआ था जिसको हम आईसीएफपी बोलते हैं। अंतरराष्ट्रीय, अंतरराष्ट्रीय परिवार नियोजन योजन अंतरराष्ट्रीय परिवार नियोजन सम्मेलन सम्मेलन 2022, अंतरराष्ट्रीय परिवार नियोजन सम्मेलन 2022, ठीक है। कहां पे हुआ था ये? ये हुआ था पटाया शहर में। पटाया थाईलैंड में पड़ता है आपका। पटाया थाईलैंड में अंतरराष्ट्रीय परिवार नियोजन सम्मेलन हुआ था। कहाँ हुआ था? पटाया शहर थाईलैंड में अंतरराष्ट्रीय परिवार नियोजन सम्मेलन, ठीक है। 125 से अधिक देशों ने यहाँ पे सम्मिलित हुए थे। भारत भी इस सम्मेलन में सम्मिलित हुआ और भारत ने परिवार नियोजन के दिशा में बहुत शानदार काम किया और भारत को इसमें अवार्ड भी मिला है। परिवार नियोजन नेतृत्व उत्कृष्टता पुरस्कार 2022 मिला है भारत को। भारत को इसमें पुरस्कार मिला है परिवार नियोजन, परिवार, परिवार नियोजन परिवार नियोजन नेतृत्व उत्कृष्टता पुरस्कार, नेतृत्व उत्कृष्टता पुरस्कार 2022, 2022 ये किसको मिला है आपका? भारत को मिला है, ठीक है, ध्यान रखना है, परिवार नियोजन नेतृत्व उत्कृष्टता पुरस्कार भारत को मिला है, ठीक है। और भारत ही एकमात्र ऐसा देश है जिसे कंट्री श्रेणी में ये पुरस्कार मिला है, ठीक है, कहाँ मिला है? कंट्री श्रेणी में ये पुरस्कार मिला है, तो ये ध्यान रखिएगा। Universal health coverage family plannings के तौर पे इसका एक ये आपका इसका मोटो था, ठीक है, कि यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज, ठीक है, family planning and universal health coverage, ये आपका इसका मोटो था या इसकी थीम थी। तो अंतरराष्ट्रीय परिवार नियोजन सम्मेलन 2022 पटाया थाईलैंड में हुआ था। भारत को जो है इसमें परिवार नियोजन नेतृत्व उत्कृष्टता पुरस्कार प्राप्त किया गया है, दिया गया है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। देखिए एक संस्था है इंटरपोल, ये एक तरीके से अंतर्राष्ट्रीय पुलिस के तौर पे काम करती है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे जब कोई आपराधिक गतिविधि होती है तो इंटरपोल जो है उसमें काम करती है। तो इंटरपोल की महासभा है, इंटरपोल की सबसे बड़ी संस्था का नाम है महासभा। तो महासभा का भी आयोजन होता है। तो इस साल जो है नब्बेवीं महासभा का आयोजन हुआ था इंटरपोल की महासभा, ठीक है, ये इंटरपोल की महासभा है, इंटरपोल अंतर्राष्ट्रीय पुलिस है ये आपकी। महासभा का सम्मेलन का सम्मेलन हुआ है, ठीक है। नब्बेवीं महासभा इंटरपोल का सम्मेलन हुआ था, कहां पर हुआ है? प्रगति मैदान नई दिल्ली में। कहां पे हुआ? भारत में हुआ है, न्यू दिल्ली 2022 में हुआ था नब्बेवीं जनरल असेंबली का, और ये आपका कहां हुआ है? प्रगति मैदान नई दिल्ली में, ठीक है। तो महासभा इंटरपोल की सबसे बड़ी संस्था है और भारत में उससे पहले उन्नीस सौ संतानवे में हुई थी, अब 2022 में आपकी ये हुई थी। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इसमें शिरकत किया, उन्होंने संबोधित किया और एक स्मारक डाक टिकट भी सौ रुपए का सिक्का भी जारी किया था। इसमें एक स्मारक डाक टिकट जारी किया था और सौ रुपए का सिक्का भी जारी किया था, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट अगला न्यूज है। अगली न्यूज है आप लोगों की, ये आप देख पा रहे होंगे विश्व का पहला सीएनजी टर्मिनल है, विश्व का पहला सीएनजी टर्मिनल, विश्व का पहला सीएनजी टर्मिनल, विश्व का पहला सीएनजी टर्मिनल, ठीक है, ये कहां पर बनाया गया? भावनगर गुजरात में, भावनगर गुजरात में बनाया है, ठीक है। विश्व का पहला सीएनजी टर्मिनल कहां बनाया गया? भावनगर गुजरात में, ठीक है। 29 सितंबर 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा इसका शिलान्यास किया गया। लगभग 4000 करोड़ रुपए की लागत आएगी इसमें, ठीक है। 4000 करोड़ रुपए की लागत से आपका ये पूरा बन रहा है और ये पीपीपी के आधार पे बन रहा है, सार्वजनिक निजी भागीदारी के आधार पे बन रहा है। 2026 तक इसके पूरे होने की बात है कि 2026 तक पूरा हो जाएगा। तो जो आपकी एलएनजी गैस, गैस होती है, आ, नेट, जो आपकी एक तरीके से नेचुरल गैस होती है, सीएनजी होती है, उस गैस को लेकर के पूरा का पूरा ये टर्मिनल है। तो सीएनजी टर्मिनल में अल्ट्रा मॉडर्न कंटेनर टर्मिनल के तौर पे काम होता है ये, और ये जो है आपका विश्व का जो है इसमें काफ़ी बड़ा लॉक गेट सिस्टम भी डेवलप किया गया है। तो ये विश्व का पहला सीएनजी टर्मिनल बनाया जा रहा है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं next, Sanjeevani life lifestyle clinic, Sanjeevani lifestyle clinic 11 अक्टूबर 2022 को प्रारंभ किया और जो आर्मी जो वाइफ वाइफ्स वेलफेयर एसोसिएशन के अध्यक्ष हैं अर्चना पांडे, आप देख सकते हैं इनको, इनके द्वारा इसको प्रारंभ किया गया संजीवनी क्लिनिक का। क्या है ये? सशस्त्र बलों में सेवारत जितने भी सेवानिवृत्त सशस्त्र बल जितने भी हैं भारत के, उसमें जितने भी लोग कार्य कर रहे हैं, चाहे वो सेवारत हों या चाहे सेवानिवृत्त हों, उनके और उनके जो डिपेंडेंट हैं, जैसे उनके माता पिता हैं या उनका परिवार है, तो यदि उनके जीवन शैली में उनको मतलब जीवन शैली को लेकर के क्या करना है, उनको अवेयर करना है ताकि उनको बहुत सारे रोग ना हो पाए। तो ये सशस्त्र बलों से जुड़ा हुआ है संजीवनी क्लिनिक। ध्यान रखिएगा, संजीवनी क्लिनिक इसका उद्घाटन नई दिल्ली में किया गया है। कहाँ है ये आपका? न्यू दिल्ली में है संजीवनी क्लिनिक। किसके लिए है? सशस्त्र बलों के लिए है, ठीक है। और उनकी लाइफ स्टाइल को बेहतर करने के लिए, उनको अवेयर करने के लिए इसको प्रारंभ किया गया है, ठीक है। तो इसमें जो है एक तरीके से फिजिकल ट्रेनिंग भी दी जाएगी, काउंसलिंग भी दी जाएगी, डाइटिशियंस भी होंगे इसमें, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों को लेकर के पूरा का पूरा एक सिंगल जो है सेगमेंट डेवलप किया गया है संजीवनी लाइफस्टाइल क्लिनिक के तौर पे, ठीक है। इसको ध्यान रखना है आपको। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट। अगली न्यूज में ये आप देख रहे हैं फिजी के नए प्रधानमंत्री हैं, इनका नाम है सितिबेनी राबुका। इनका नाम है सितिबेनी, सितिबेनी राबुका, सितिबेनी राबुका। ये कौन है? ये हैं आपके फिजी के नए प्रधानमंत्री। कौन है ये? फिजी के नए प्रधानमंत्री।
फिजी के नए प्रधानमंत्री बने हैं सितिवेनी राबुका। ध्यान रखिएगा, अभी जैसे हाल ही में न्यूजीलैंड से क्वेश्चन आया था कि न्यूजीलैंड के नए जो राष्ट्राध्यक्ष हैं कौन है, तो ये पता होना चाहिए हाल फिलहाल में जो आसपास देश हैं उनमें जो है कौन से चुनाव हो रहे हैं, कौन से राष्ट्राध्यक्ष बन रहे हैं, थोड़ा आपको जानकारी होनी चाहिए, ठीक है। तो सितिवेनी राबुका फिजी के नए प्रधानमंत्री बने, ये ध्यान रखिएगा। बहुत सिंपल सिंपल सी चीजें हैं। अगले जो हैं आपके ये पर्सन हैं, ये आपके इराक के नए राष्ट्रपति बने हैं, इनका नाम है अब्दुल लतीफ राशिद। अब्दुल लतीफ राशिद, ये कौन है? इराक के नए राष्ट्रपति। इराक के नए राष्ट्रपति बने हैं अब्दुल लतीफ राशिद। ध्यान रखिएगा, अब्दुल लतीफ राशिद ये आपके बने हैं, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट अगले चलते हैं, अगला Current Affairs है, अगले पर्सन ये हैं, ये स्वीडन के नए राष्ट्रपति हैं, इनका नाम है उल्फ क्रिस्टरसन। स्वीडन के नए राष्ट्रपति हैं, इनका नाम है उल्फ क्रिस्टरसन। ये मतलब आप ध्यान रखिएगा, इनसे क्वेश्चन पूछता है, इसलिए मैंने इनको आपको रखा है। इस बार न्यूजीलैंड से पूछा गया था तो भी आपको आइडिया रहना चाहिए, ओवरऑल कहीं से भी पूछा जाए तो। उल्फ क्रिस्टरसन बने हैं स्वीडन के नए प्रधानमंत्री, ठीक है, स्वीडन के पीएम है ये, स्वीडन के नए प्रधानमंत्री आपके हैं उल्फ क्रिस्टरसन, ठीक है। यहाँ पे ये हैं अब्दुल लतीफ़ राशिद, ये इराक के हैं बने हैं। इराक के कौन है? राष्ट्रपति, इराक के नए राष्ट्रपति बनाए गए हैं। इसके बाद ये आपके कौन हैं? सितिवेनी राबुका। सितिवेनी राबुका आपके फिजी के नए प्रधानमंत्री बनाए गए हैं, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। इसके बाद मैंने आपको संजीवनी क्लिनिक के बारे में बताया कि आर्म्स फोर्स में उनकी लाइफ स्टाइल को लेकर के क्लिनिक खोला गया है। इसके बारे में चर्चा हुई कि विश्व का पहला सीएनजी टर्मिनल भावनगर गुजरात में बन रहा है, ये आपको याद करना है। इसके बाद ये आपकी नवीं महासभा इंटरपोल का इसका सम्मेलन हो रहा है, नई दिल्ली में सम्मेलन हुआ, ठीक है। इसके बाद ये आपकी परिवार नियोजन, अंतर्राष्ट्रीय परिवार नियोजन सम्मेलन हुआ था 2022 का पटाया थाईलैंड में, तो ये आपको ध्यान रखना है। और नेक्स्ट आपकी तारागिरी, तारागिरी आपकी क्या है ये तारागिरी, ये जलावरण हुआ इसका प्रोजेक्ट 70 ए के तहत तारागिरी का जलावरण हुआ। कहाँ पे हुआ? मुंबई में, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना। और एक न्यूज आपकी ये थी स्पार्क, ये आपका एक स्पेस टेक पार्क बनाया गया, एक वेबसाइट है, वर्चुअल पार्क है, और इस वेबसाइट में पूरा इसरो अपनी जितने भी कार्यक्रम अभी तक हुए हैं उन सभी की जानकारी उपलब्ध कराता है, ठीक है। तो ये आप सभी के Current Affairs से जुड़े हुए आज के सेगमेंट हैं, आज के कार्यक्रम हैं, और मैं आशा करता हूं कि इनको आप याद कर लेंगे, रट लेंगे सभी बच्चे। जितना पढ़ाता जा रहा हूं इस पर भरोसा रखिए, ये आपके एग्जाम के लिए संजीवनी है, आपको रामबाण है, आप इनको जितना पढ़ जाएंगे उतना बेहतर हो जाएगा, ठीक है। तो ये आप सभी के लिए था Current Affairs की आज की हाँ, क्या नाम, एसके जी कह रहे हैं सर संजीवनी जिसने इनोग्रेट किया है उसका नाम बता दीजिए। तो देखो संजीवनी आपका Archana Pandey, Archana Pandey army wives welfare association के अध्यक्ष हैं, इनके द्वारा जो है संजीवनी को लॉन्च किया गया है। बेटा मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs आपका जो है डिस्कस करता हूं मैं, most important selected Current Affairs जो भी आपका एग्जाम ओरिएंटेशन का होता है, है ना, ये आपका एग्जाम में आने वाला Current Affairs है, ये आपको रेगुलरली आप ध्यान रखिएगा, आपके एग्जाम में आपको मिलेगा, ठीक है। तो ये आपका Current Affairs के टॉपिक आज के कंप्लीट होते हैं।